क्या आपका cholesterol लेवल बढ़ गया हुआ है? चिकनाई वाली चीज़ें छोड़ दीजिए और cholesterol की मेडिसिन लेना शुरू कर दीजिए। ये जो ट्रीटमेंट है काफ़ी पुराना नहीं हो चुका? क्या ये ट्रीटमेंट जो है वर्क भी करता है? इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। इसके अलावा हम diet प्लान भी डिस्कस करेंगे कि आपको कौन सी diet फॉलो करनी है, कौन कौन सी चीज़ें आपको कंज्यूम नहीं करनी है ताकि आपको cholesterol जो है वो रिड्यूस हो जाए, वो मेंटेन हो जाए। Cholesterol जो है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, एसेंशियल होता है बॉडी में, क्योंकि ये vitamin D की प्रोडक्शन करवाता है, हमारे सेक्स hormones की प्रोडक्शन करवाता है, इसके अलावा बाइल की प्रोडक्शन करवाता है और हमारे जो ट्रिलियन सेल्स हैं उनकी जो जो कवरिंग होती है उसकी भी फॉर्मेशन करवाता है। तो cholesterol जो है वो काफ़ी असेंशियल होता है। अब किसी पर्सन के अंदर अगर cholesterol का लेवल बढ़ जाता है तो हम ये कहते हैं कि आप जो है वो चिकनाई वाली चीज़ें छोड़ दो, लेकिन उससे पहले हमें रीज़न को फाइंड करना चाहिए कि वो रीज़न क्या है। रीज़न के हिसाब से हम उसका ट्रीटमेंट चलाएंगे। फॉर एग्जांपल, कुछ लोगों में cholesterol बढ़ जाता है इस कंडीशन में कि वो जब वेट लॉस कर रहे होते हैं। अब वेट लॉस में इसलिए बढ़ जाता है कि जब फैट सेल्स टूटते हैं तो उसमें से फैट सेल्स में से cholesterol बाहर निकल के सर्कुलेशन में शामिल हो जाता है, और जब उस कंडीशन में हम ब्लड टेस्ट करवाएंगे तो हमारा cholesterol हाई आएगा, लेकिन ये नॉर्मल है, वो कुछ डेज में खुद ब खुद ठीक हो जाता है। इसके अलावा कुछ लोग जो हैं उनमें जो हमारे गट बैक्टीरियाज होते हैं intestine के अंदर, आंतड़ियों के अंदर जो फ्रेंडली बैक्टीरियाज होते हैं वो प्रॉपरली प्रेजेंट नहीं होते। उन्होंने या तो पास्ट में कोई एंटीबायोटिक्स ली हुई हैं, या फिर हो सकता है कि वो फाइबर का इंटेक प्रॉपर नहीं कर रहे हैं, तो उसकी वजह से उनके जो बैक्टीरिया, फ्रेंडली बैक्टीरिया हैं वो कम हो जाते हैं, और ये फ्रेंडली बैक्टीरिया जो है ये बाइल की प्रोडक्शन में हेल्प करवाते हैं, और बाइल जो है वो बॉडी से एक्स्ट्रा जो cholesterol होता है उसको रिलीज कर देता है। अब अगर आपके वो फ्रेंडली बैक्टीरिया जिन्होंने बाइल बनाना था और बाइल ने फिर cholesterol को निकालना था वही प्रेजेंट नहीं होंगे, तो उसकी वजह से आपका cholesterol बढ़ जाता है। ऐसे पेशेंट्स भी आते हैं जिनके cholesterol बड़े होते हैं, इवन वो उनके अंदर फैट फोबिया होता है, यानी वो चिकनाई वाली कोई भी चीज़ नहीं ले रहे होते किसी भी प्रोडक्ट के अंदर, अगर दूध है, दही है, तो हर चीज़ को विदाउट फैट वो यूज़ कर रहे होते हैं, तो उनके अंदर भी cholesterol बढ़ जाता है। वो कहाँ वो कहाँ से आ जाता है? सिर्फ फैट खाने से ही हमारी बॉडी के अंदर cholesterol बढ़ता है या किसी और फूड को कंज्यूम करने से भी cholesterol बढ़ सकता है। इसके अलावा जब हम cholesterol का टेस्ट करते हैं तो हमारे पास कुछ फाइंडिंग्स आती हैं, कुछ वैल्यूज़ आ जाती हैं, जैसे HDL का लेवल आ गया, cholesterol का तो आता ही है, HDL आ जाती है, उसकी वैल्यूज़ आ जाती हैं, LDL की आ जाती हैं। HDL जितना ज़्यादा होता है हम ये कहते हैं अच्छी चीज़ है, ये हेल्दी है, हेल्दी साइन है। अगर LDL ज़्यादा हो जाता है तो हम ये कहते हैं कि ये बैड है। लेकिन क्या ये जेन्युइनली बैड ही होता है? LDL की रीडिंग अगर ज़्यादा आ जाए तो एक छोटा सा मैकेनिज्म समझ लीजिए कि एक हेल्दी पर्सन के अंदर नॉर्मली लीवर के अंदर VLDL प्रोड्यूस होता है और ये VLDL जो है वो सर्कुलेशन में शामिल होकर मसल्स तक पहुंचता है और वहां पर ट्राइग्लिसराइड्स को डोनेट करने के बाद ये VLDL जो LDL के अंदर कन्वर्ट हो जाता है और जो LDL होता है वो लीवर के पास वापस चला जाता है और लीवर इसको रिसाइकल कर देता है। ये नॉर्मल प्रोसेस है। लेकिन कुछ लोगों में क्या होता है कि जो VLDL LDL के अंदर कन्वर्ट होता है, वो LDL जो है वो ऑक्सीडाइज्ड हो जाता है। और ये ऑक्सीडाइज जो LDL होता है ना, ये स्मॉल साइज में छोटा हो जाता है और ये स्मॉल ऑक्सीडाइज जो LDL होता है, लिवर इसको रिकॉग्नाइज भी नहीं कर पाता। जो रिसेप्टर्स या गेट होते हैं लिवर के, वो उसको उससे गुजर ही नहीं पाता। तो क्या होगा कि ये वहां पे एक्यूमुलेट होता रहता है और वहां पे इकट्ठा होता रहेगा और सर्कुलेशन में जो है बढ़ता रहेगा। अब वाइट ब्लड सेल जो है वो भागे भागे आएंगे और आके इस स्मॉल ऑक्सीडाइज्ड LDL को खा लेते हैं। अब ये जो वाइट ब्लड सेल है जिसने LDL को खाया हुआ है, ये खतरनाक होता है। ये हमारी arteries के अंदर जाके वहां पर अटैच होता है arteries के साथ और प्लैक फॉर्मेशन करवाता है, ये कार्डियोवास्कुलर डिजीजेस करवाता है। अब सवाल यह है कि LDL जो है वो ऑक्सीडाइज्ड क्यों हो जाता है? अगर वो ऑक्सीडाइज नहीं होगा तो वो हेल्दी LDL है, लिवर उसको इजीली जो है वो रिसाइकल कर देगा, तो LDL हमारे लिए कोई परेशानी नहीं है। तो ऑक्सीडाइज्ड क्यों हो जाता है? उसकी रीजन ये होती है कि जब हम हाई शुगरी फूड्स लेते हैं या हमारी बॉडी में इंसुलिन रेजिस्टेंस हो जाती है, तो उस कंडीशन में क्या होता है कि हमारी बॉडी में इन्फ्लेमेशन बढ़ जाती है, ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस जो है वो इंक्रीज हो जाता है, जिसकी वजह से हमारा LDL जो है वो ऑक्सीडाइज्ड हो जाता है और LDL जो है वो खतरनाक जो है वो LDL बन जाता है। तो अगर हम ऐसी फूड्स को कंज्यूम करें, अगर हम ऐसी diet फॉलो करें कि हमारा जो LDL है वो ऑक्सीडाइज ना हो, हमारा जो इंसुलिन रेजिस्टेंस है वो कम हो, तो हमें करना क्या है, हमें इंसुलिन रेजिस्टेंस को कम करना है। और इसके अलावा ऐसी फूड्स लेनी है कि इन्फ्लेमेशन रिड्यूस हो, ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस जो है वो कम हो। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो हम fasting करेंगे, क्योंकि फ्रीक्वेंटली ईटिंग जो diet प्लान्स होते हैं ना, जिसमें हर तीन घंटे के बाद हम खाते रहते हैं, उससे क्या होता है कि इंसुलिन बार बार बनता रहता है और इंसुलिन रेजिस्टेंस वाली कंडीशन जो है वो बन जाती है। तो सबसे पहले तो आपको करनी है fasting, बारह से चौदह घंटे की fasting आपको करनी है। इसके बाद हाई शुगरी फूड्स को आपको बिल्कुल छोड़ देना है, क्योंकि हाई शुगरी फूड्स जो हैं वो इन्फ्लेमेशन काज करते हैं। इसके अलावा आप प्रोसेस फूड जो हैं वो बिल्कुल छोड़ देने हैं, यानी जो जंक फूड्स होती हैं वो आपको बिल्कुल छोड़ देनी है। अच्छा, हाई शुगरी फूड्स में ना एक चीज़ बता दूं कि जितने भी जूस हैं, जितने भी कैंडीज़ हैं, टॉफ़ीज़ हैं, chocolates, ice cream, bars, cakes और जितनी भी स्वीट प्रोडक्ट्स हैं वो आपको सभी छोड़नी है। इसके अलावा आपको फाइबर का इंटेक ज़्यादा करना है, ताकि फाइबर का इंटेक ज़्यादा करोगे तो cholesterol आपका रिड्यूस होता है, डायरेक्टली भी रिड्यूस होता है, और आपके जो गट बैक्टीरियाज होते हैं उन, उनकी तादाद बढ़ने से आपका बाइल प्रोडक्शन ज़्यादा होता है, तो उससे भी cholesterol बॉडी से एक्सक्रीट हो जाता है। इसके अलावा आपको जो है वो ज़्यादा विटामिन्स और मिनरल्स वाली फूड कंज्यूम करनी है, जैसे लीफी ग्रीन वेजिटेबल्स हैं, फ्रूट्स हैं। फ्रूट्स के अंदर आप ऐसे फ्रूट्स कंज्यूम करो जिनके अंदर विटामिन सी ज़्यादा है, जैसे पपाया है, पपीता, जैसे गावा है, अमरूद जिसको कहते हैं।
इसके अलावा आप अनार कंज्यूम कर सकते हो, जो रेड ग्रेप्स होते हैं वो बहुत हेल्दी होते हैं। इसके अलावा जो है गार्लिक जो है वो बहुत ही ज़्यादा इसेंशियल होता है, वो आपके blood pressure को भी लो करता है, cholesterol को भी लो करता है, आपके ब्लड ग्लूकोज लेवल को भी रिड्यूस करता है। इसके अंदर एंटी एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज होती हैं, तो आपको ऐसी फूड्स को वो कंज्यूम करना चाहिए। जस्ट एक चीज़ कहना कि चिकनाई छोड़ दो। अब चिकनाई में भी दो टाइप्स होती हैं। कुकिंग ऑयल जो हमें कमर्शियली मिलते हैं ना, उसके अंदर कैनोला होता है, सनफ्लावर है, सोयाबीन्स हैं, कॉटन सीड ऑयल है, पाम पाम ऑयल है, कॉर्न ऑयल है, तो ये सारे के सारे अनहेल्दी ऑयल्स होते हैं। हेल्दी ऑयल्स वो होते हैं कि जो नेचुरल ऑयल्स होते हैं, जैसे कि एनिमल फैट। एनिमल फैट आप कंज्यूम कर सकते हो, उससे आपके bad cholesterol नहीं बढ़ेंगे, गुड कोलेस्ट्रॉल्स बढ़ते हैं। इसके अलावा आप जो है वो देसी घी कंज्यूम करो, बटर आप कंज्यूम कर सकते हो, ऑलिव ऑयल कंज्यूम कर सकते हो, जैतून का तेल जो होता है, नारियल तेल आपको जो है वो अपने खाने में शामिल करना चाहिए। अगर आप पकाने के लिए यूज़ करना चाहते हो तो भी आप जो है वो जैतून का ऑयल या नारियल का तेल जो वो इस्तेमाल कर सकते हो। लेकिन अगर आप नहीं कर कर सकते हो तो आप क्या करोगे कि आप जो कमर्शियल ऑयल होता है उसी में पकाओ खाना, लेकिन उसके बाद जब आप कंज्यूम करो तो एक बाउल के अंदर या एक जो कप आप सालन वगैरह लेते हो उसमें आप जैतून का तेल जो है वो ऐड कर लोगे, तो इससे जो क्या होगा कि वो उसके अनहेल्दी इफेक्ट्स जो नहीं आएंगे, वो बेनिफिशियल हो जाएगा। सो फ्रेंड्स, इस तरह आप जो है अपना cholesterol जो है उसको मेंटेन कर सकते हैं। जस्ट चिकनाई नहीं छोड़नी है आपको, ये सारी चीज़ें फॉलो करनी है। तो I hope guys ये काफ़ी इन्फॉर्मेटिव रही होगी आपके लिए वीडियो। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जरूर कीजिएगा। मिलते हैं जी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।